Hello everyone, welcome to my channel, सनातन धर्म को फिर से स्थापित करने के लिए इस पृत्वी पर, अधर्म को मिटाने के लिए, पाप अत्याचारों से मुक्ती दिलाने के लिए और हर एक सोल के साथ जस्टिस हो, इसलिए विश्रुम भगवान ने कलकी के रूप में धर्ती पर जन लिया। क्या उनका ये अवतार आखिरी अवतार है या फिर से कोई नया अवतार इस पृत्वी पर होने वाला है, क्योंकि सभी धर्म अपने अपने धार्मिक शब्दों में हर कोई अलग-अलग रूपों में आखिरी अवतार की व्याख्या कर रहा है। कल की अवतार जो की आ चुके हैं, क्या वही हैं जिनकी व्याख्या सभी धर्म वाले अपने अपने शब्दों में कर रहे हैं। कोई कहता है कि पैगंबर का रिबर्थ होगा, कोई कहता है जिसस क्राइस्ट का रिबर्थ होगा। तो क्या अभी कल युग में और भी अवतार आने बाकी हैं या कल की अवतार ही कल युग के अंतिम अवतार हैं। आज इसी बात पर मैं प्रकाश डालूंगी अपने विडियो में। विश्रु भगवान हमेशा से ही अपने कंधों पर इस शिष्टी को चलाने के लिए जिम्मेदारी उन्होंने ले ली हैं। फ्रम स्टार्टिंग टू एंड यानि हर बार उन्हें जन्म लेना पड़ता है। हर बार वो गर्व से जन्म लेकर ही इस धर्ती पर आते हैं। तो आप लोगों का ये कहना कि अवतार कभी भी जन्म नहीं लेते ये गलत है। आपकी समझ होगी मेरी समझ आपकी समझ से अलग है। माता कौशलया के यहां राम जी ने जन्म लिया। माता देवकी के यहां कृष्ण जी ने जन्म लिया। और माता सुमधी के यहां कलकी ने जन्म लिया। कल यूग में रामकृष्ण परमहंस वो भक्त उच्च कोटी के माने गए जिन्होंने मा काली का दर्शन प्राप्त किया सिर्फ दर्शन ही नहीं प्राप्त किया बलकि उनके साथ मा काली 2400 घंटे रहती थी लोग उन्हें कहते थे कि अपने होशो हवाश में नहीं है लेकिन एक भक्त की भक्ती सिर्फ भक्त ही समझ सकता है या वो जिस देवी देवता को पूझता है वही वही डिवाइन एनरजी अपने भक्त के साथ उसके भक्ती को समझ सकते हैं या समझ सकती है अब चैतन्य महापरप्रभु जिसे गौरंग के नाम से भी जाना जाता है जो कृष्ण के बहुत बड़े भक्त लेकिन साक्षात कृष्ण का अवतार उन्हें भी कहा गया हर पल हर समय कृष्ण की कृष्ण के भाव में ही वो रंगे रहते थे उनकी पत्नी भी उने के पद चिन्नों पर चलते हुए हमेशा से ही उन दोनों ने कृष्ण का गुनगान किया जब चले गए चैतन्य महापरभु जिनका अवतार इसी कल्यूग में हुआ उसके बाद एक और बाबाजी के उपर मैंने अपना वीडियो बनाया महापतार बाबाजी जो कहा जाता है लगभग पाँच हजार वर्षों से जिन्दा है यानि कल्यूग में उनका भी जन्म वो भी कृष्ण का अवतार कहे जाते हैं कि साक्षात कृष्ण उनमें बसते हैं लोगों ने आटोबायाग्राफी लिखी बाबाजी के उपर और उन्हें कृष्ण के नाम से ही पुकारा अब विश्रु भगवान के आखिरी अवतार कल की अवतार जो इस प्रित्वी पर अल्रेडी अवतरित हो चुके हैं अब कुछ लोगों का मानना है कि नहीं आये हैं कुछ लोग मानते हैं कि आ गए हैं ये अपने अपने विश्वास के उपर है आपके ज्ञान के उपर है किसी के उपर किसी के ज्ञान को जबरजस्ति नहीं थोपा जा सकता जो जिसमें चाहे विश्वास करे मानो तो देव ना मानो तो पत्थर कल यूग में वैसे भी किसी को अच्छी बात समझाना बहुत मुश्किल है लोग बुरी बातों पर जल्दी जल्दी यकीन कर लेते हैं तो कल की अवतार ही वो आखिरी अवतार हैं जिन्हें आप कह लिजिए जिसस क्राइस्ट का रिबर्थ या कह लिजिए पैगंबर मुहम्मद का रिबर्थ लेकिन हैं तो वो विश्रु भगवान के आखिरी अवतार और एक ही धर्म को वो इस्थापित करेंगे और वो है सनातन धर्म end of the कल्यूग घोर कल्यूग चल रहा है जब कल्यूग खत्म होगा महाविनाश महाप्रले के बाद सिर्फ और सिर्फ सनातन धर्म की स्थापना ही इस प्रिथ्वी पर होगी क्योंकि ये धर्म इंसानियत का धर्म सिखलाता है कल्की अवतार हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई बिलकुल नहीं देखेंगे कोई बटवारा नहीं हर एक सोल के साथ उनका इक्वल बिहेवियर रहेगा जिस सोल ने जैसा कर्म किया उसके एकॉर्डिंग ही उसकी जस्टिस निर्धारित की जाएगी कल्की अवतार के द्वारा, भले कोई उनकी पूजा करे या ना करे इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है कि जो हिंदू है उनकी पूजा पार से खुश होकर उनको वो स्पेशल कोई रिवार्ड दे देंगे और जो मुस्लिम हैं, जो सिख हैं या जो इसाई हैं, जो नहीं मानते कि कल्की अवतार का जन्म हुआ है तो उनके साथ कुछ अन्याय करेंगे वो ऐसा बिलकुल नहीं है कल्युक का जो भी आखरी अवतार होना था, वो हो चुका है पुराणों में यही कहा गया है और यही सत्य है जिनकी आखें देख चुकी हैं, जिनकी आखों को दर्शन मिल चुका है उन्होंने ये बात पब्लिकली आके भले नहीं कही अपना चेहरा नहीं दिखाया लेकिन किसी ना किसी के माध्यम से ये बात लोगों तक पहुँचाई कि एक बहुत ही भक्ती रूपी साधारन परिवार में साधारन ढंग से रहने वाले कल की अवतार जन्म ले चुके हैं पब्लिकली कभी भी वो नहीं कहेंगे कि I am कल की अवतार मैं सभी को न्याई देने के लिए आया हूँ लेकिन कई ऐसे लोग होंगे अलग-अलग धर्मों से जो ये नहीं मानेंगे कि वास्तों में आखरी अवतार कल की अवतार है क्योंकि जो लोग मुस्लिम हैं या इसाई हैं वो लोग अपने उनके जो धार्मिक ग्रंतों में लिखा हुआ है उसके एकोर्डिंग वो वेट कर रहे हैं कि अभी कोई और अवतार आने वाला है जो उनकी मदद करेगा ऐसा बिलकुल नहीं है जो भी इश्वरिय अवतार होते हैं जहां पर भी जो भी वो पूरी मानव जाती के लिए प्राणी मात्र के लिए अपने कर्मों को करते हैं मानव उनकी भलाई के हेतु उन्हें जन्म लेना पड़ता है और जन्म लेकर वो पूरी पृत्वी को बचाते हैं अन्याय के अंधकार से और प्रकाशित करते हैं सब्त के प्रकाश से तो जो भी कल्युक का अंतिम अवतार होना था वो हो चुका अब इसके बाद कोई और अवतार शेश नहीं रहा अब और कोई अवतार धर्ती पर प्रकट नहीं होने वाला मानो या ना मानो ये आपकी मर्ज लेकिन सच्चाई यही है मैंने कहा सत्य को डाइजेस्ट करना आज की डेट में बहुत मुश्किल है क्योंकि सत्य कड़वा होता है और वैसी भी कड़वी चीजे लोगों को पसंद नहीं आती आज जो भी झगड़े हो रहे धर्म के नाम पर आप देखेंगे धीरे धीरे ही सही जो यूप परिवर्तन का कार्य है चल रहा है आने वाले समय में ऐसा यूप परिवर्तनмат अपनी आखों के सामने होता हुआ देखेंगे जिसमें अन्तिन भुमी का कल की अवतार की ही रहेगी Thank you very much for watching me.